कभी सोचा है आए दिन electric scooters में आग क्यों लगती जा रही है देखो, electric scooter इस 40 amp are lithium ion battery से चलते हैं बैटरी में battery packs के अंदर ये cells assembled रहते हैं Training packs के इन cells में आग लगने के mainly दो major reasons होते हैं पहला, BMS यानी की battery management systems का fail होना battery management system fail होने पर बैटरी पैक को ठंडा रखने के लिए यूज होने वाले इस एथिलीन ग्लाइकोल कूलेंट का सर्कुलेशन रुख जाता है और सेल्स का टेंपरेचर 90-100 डिगरी सेल्सियस तक चला जाता है इस वज़े सेल्स में आग लग जाती है और बैटरी पैक में चेन रियक्शन शुरू हो जाता है दूसरा मेजर रीजन है फॉल्टी चार्जिंग जैसे स्मार्ट फॉन्स के लिए आपको बोला जाता है कि हमेशा ही औरिजनल चार्जर का यूज करो वैसे ही अगर आप अपने इवी को नौन स्टेंडर्ड केबल से या ऐसे सॉकेट में चार्ज करोगे जिसमें प्रॉपर अर्थिंग नहीं है या सॉकेट फॉल्टी है तो ये बैटरी मेनेजमेंट सिस्टम पका खराब हो जाएगा और आग लखने के चांसेस भढ़ेंगे